धन संबंधी परिभाषाओं के बाद कुछ विचारक ऐसे आए जिन्होंने अर्थशास्त्र के लिए कल्याण संबंधी परिभाषाओं की स्थापना की। 19वीं शताब्दी में अल्फ्रेड मार्शल ने एक पुस्तक लिखी, प्रिंसिपल ऑफ ECONOMICS. इसमें इन्होंने अर्थशास्त्र को कुछ इस तरह से अभिव्यक्त किया कि जहां पर धन को द्वितीयक और मानव कल्याण को प्राथमिक स्थान दिया गया। अल्फ्रेड मार्शल की ही तरह कुछ और विचारक आए जिन्होंने अर्थशास्त्र को मानव कल्याण का विज्ञान माना। आइए देखते हैं वो कौन-कौन से विचारक थे और उन्होंने कौन-कौन सी परिभाषाएं दी। इसमें सबसे पहले अल्फ्रेड मार्शल की परिभाषाओं को ही देखते हैं। अर्थशास्त्र मानव जीवन के सामान्य व्यवसाय का अध्ययन है। इनमें व्यक्तिगत तथा सामाजिक क्रियाओं के उस भाग की जांच की जाती है जिनका भौतिक सुख के साधनों की प्राप्ति और उसके उपयोग से घनिष्ठ संबंध होता है। प्रोफेसर कैनन, इन्होंने कहा है राज्य अर्थव्यवस्था का उद्देश्य उन सामाजिक कारकों की व्यवस्था करना है जिन पर मनुष्य का भौतिक कल्याण निर्भर है। वैसे ही प्रोफेसर चैपमैन कहते हैं अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जिसमें मनुष्य के धन कमाने तथा धन को व्यय करने से संबंधित क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। तीनों ही परिभाषाओं पे अगर हम एक नज़र डालें तो कहीं ना कहीं सबने मानव कल्याण की बात कही है। इसके पूर्व में हमने जो धन संबंधी परिभाषाएं देखी जिसपे अत्यधिक बल धन पर दिया गया, उससे कहीं हटकर ये परिभाषाएं दिखती है और कहीं ना कहीं धन अर्जन के साथ-साथ मानव कल्याण को भी इनमें शामिल किया गया है। तो इन सभी परिभाषाओं में से हम प्रोफेसर मार्शल की परिभाषा का एक विश्लेषणात्मक अध्ययन करेंगे। आइए सबसे पहले देखते हैं कि प्रोफेसर मार्शल ने जो परिभाषा दी है उनमें कौन-कौन से मुख्य बिंदु हैं, क्या-क्या उनकी विशेषताएं सामने आती हैं। जिसमें सबसे पहला है, इन्होंने बोला है साधारण व्यवसाय संबंधी कार्य, यानी मनुष्य अपने जीवन में साधारण व्यवसाय संबंधी कार्य करता है, यानी धनार्जन के साथ-साथ वो जो उत्पादन करता है उसके अंतर्गत इन्होंने उपभोग, उत्पादन, वितरण, विनिमय, राजस्व, यानी कि इतना बड़ा क्षेत्र इन्होंने माना है कि ये सारी क्रियाएं, समाज की ये सारी क्रियाएं जो होती हैं वो अर्थशास्त्र के अंदर सम्मिलित हैं। तो कहीं ना कहीं इन्होंने अर्थशास्त्र को एक बहुत बड़ा क्षेत्र प्रदान किया है।
दूसरा, अगर हम इनकी विशेषताओं को देखते हैं तो इन्होंने अपनी परिभाषा में आर्थिक और अनार्थिक दोनों ही क्रियाओं को शामिल किया है। इन्होंने माना है कि अर्थशास्त्र में उन परिभाषाओं का भी, उन बातों का भी अध्ययन किया जाए जो धन प्राप्ति से संबंधित है, और साथ ही इन्होंने मनुष्य के कार्य को दो भागों में बांट दिया है। धन संबंधी कार्य को इन्होंने आर्थिक कार्य का नाम दे दिया है और जो कार्य धन से संबंधित नहीं है उन्होंने उसको अनार्थिक क्रियाओं का नाम दे दिया है। तीसरा, इन्होंने क्या किया है अपनी परिभाषा में, भौतिक कल्याण की बात कही है। ये बहुत महत्वपूर्ण विशेषता है इनकी परिभाषा की कि अभी तक जहां हम अर्थ को, अर्थशास्त्र को सिर्फ अर्थ यानी कि धन से जोड़कर देख रहे थे, वहां एक नया चीज हमको यहाँ सुनने में मिला, भौतिक कल्याण। कहीं ना कहीं ये मानते हैं कि मनुष्य धनार्जन करता है, बहुत अच्छी बात है, ये उसका कर्तव्य है, लेकिन भौतिक कल्याण के लिए करता है। अपने साथ साथ वो अपना कल्याण तो करता है, साथ साथ अपने आसपास परिवेश, समाज, देश के कल्याण की बात भी उन्होंने कही है। उसके साथ साथ यहाँ पर सामाजिक विज्ञान भी माना है इन्होंने। मतलब ये मानते हैं कि अर्थशास्त्र समाज में रहने वाले प्रत्येक व्यक्ति के आर्थिक क्रिया, अनार्थिक क्रिया, धनोपार्जन की जो क्रियाएं होती है या जो भी धन संबंधी क्रियाएं होती है, सारी क्रियाएं समाज में रहने वाले व्यक्ति विशेष, न कि किसी पशु पक्षी पेड़ पौधे के बारे में अध्ययन नहीं करता। तो इन्होंने माना है कि एक सामाजिक विज्ञान है। उसी प्रकार एक और महत्वपूर्ण विशेषता ये कही जा सकती है कि इन्होंने राज्य की अर्थव्यवस्था पर विशेष बल दिया। यानी इन्होंने भी ये बात तो स्वीकार की है कि प्रति व्यक्ति आय या प्रति व्यक्ति समृद्धि से ही राष्ट्र जो है वो समृद्ध होता है। तो ये कुछ छोटी सी विशेषताएं हैं इनके परिभाषाओं की। हालांकि धन संबंधी परिभाषाओं से बहुत हटकर इन्होंने मानव कल्याण को अपनी परिभाषाओं में शामिल किया, लेकिन फिर भी इनके बाद आने वाले कुछ विचारकों ने इनकी परिभाषाओं की आलोचना की। तो वो कौन-कौन से ऐसे बिंदु हैं जिनके आधार पर मार्शल की परिभाषाओं की आलोचना की जा सकती है, वो हम देखेंगे। जिसमें प्रमुख बिंदु है, एक तो इन्होंने अपनी परिभाषा में एक शब्द कहा है, जीवन के साधारण व्यवसाय संबंधी। अब यहाँ पे बहुत कंफ्यूजन सा होता है कि क्या जीवन का साधारण व्यवसाय मतलब किस तरह के व्यवसाय की वो बात करते हैं। एक तो उन्होंने कार्य को दो भागों में बांट दिया, आर्थिक और अनार्थिक। किन कार्यों को जीवन के साधारण व्यवसाय में शामिल करना है, किन कार्यों को अनार्थिक उन्होंने माना है अपनी विचारधारा में, थोड़ा सा ये कहीं ना कहीं कंफ्यूजिंग लगता है। तो ये एक आलोचनात्मक बिंदु हो सकता है।
दूसरा, एक तो भौतिकता का भ्रमजाल भी है। किन क्रियाओं को भौतिकतावाद के अंदर शामिल किया जाए, भौतिक कल्याण की बात इन्होंने कही है, तो किन किन कार्यों को भौतिक कल्याण में शामिल किया जाए। यहाँ पे बहुत से अर्थशास्त्रियों ने कहा है कि मतभेद उत्पन्न करने वाली बात है, मतभेद उत्पन्न होता है कि किन, किसको ये क्या कहना चाह रहे हैं, किन क्रियाओं को ये भौतिकतावाद कहना चाह रहे हैं, तो ये एक भ्रमजाल में फंसा हुआ सा तर्क लगता है। वैसे ही इनकी जो परिभाषाएं हैं ये वर्गीकृत है, इन्होंने बहुत सारा वर्गीकरण किया है, आर्थिक मनुष्य, अनार्थिक मनुष्य, आर्थिक क्रिया, अनार्थिक क्रिया, भौतिकतावाद, अभौतिकतावाद। तो कहीं ना कहीं बहुत सारे क्लासिफिकेशन, बहुत सारे वर्गीकरण इन्होंने अपनी परिभाषाओं में दे रखे हैं। वैसे ही एक आलोचनात्मक बिंदु ये हो सकता है कि इन्होंने केवल सामाजिक विज्ञान मान लिया है, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, वो समाज में काम करता है, सिर्फ एक सामाजिक विज्ञान मान लेना कहीं ना कहीं अर्थशास्त्र में गलत है, क्योंकि केवल समाज के वो विभिन्न पहलुओं का भी अध्ययन करता है, धन संबंधी क्रियाओं का अध्ययन करता है, अर्थ से संबंधित जो अन्य वित्तीय जो अवधारणाएं हैं, विनिमय, उत्पादन, वितरण, राजस्व, बहुत सारे जो विस्तृत क्षेत्र उनका भी अध्ययन ये करता है। तो केवल सामाजिक विज्ञान कहना शायद कहीं ना कहीं कुछ गलत सा या भ्रामक सा प्रतीत होता है। तो ये कहना है उनके बाद आने वाले अर्थशास्त्रियों ने, ये उन्होंने आलोचनात्मक बिंदु यहाँ पर स्पष्ट किया है। अर्थशास्त्र को धन से संबंधित करने के साथ-साथ मानव कल्याण से जोड़कर देखा कुछ विद्वानों ने, लेकिन उसके बाद के विद्वानों ने जो उनकी परिभाषाएं दी है वो कहीं ना कहीं अर्थशास्त्र के धन से संबंध स्थापित करने और अर्थशास्त्र के मानव कल्याण से संबंध स्थापित करने से बिल्कुल हटकर, यानी कि दुर्लभता और सीमितता से संबंधित साधनों के आधार पर उन्होंने अपनी परिभाषाओं की व्याख्या की है। आइए देखते हैं कि कौन-कौन से ऐसे विद्वान हैं जिन्होंने दुर्लभता और सीमितता से संबंधित परिभाषाएं दी है और क्या-क्या विचार उन्होंने व्यक्त किए हैं। तो इनमें सबसे पहला नाम आता है प्रोफेसर रॉबिन्सन का, जिन्होंने कहा है कि अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जो मानव व्यवहार का अध्ययन सीमित और अनेक उपयोगों वाले साधनों तथा लक्ष्य के संबंध के रूप में करता है। वैसे ही प्रोफेसर स्टीलर का कहना है कि अर्थशास्त्र उन सिद्धांतों का अध्ययन है जो सीमित साधनों के प्रतियोगी उद्देश्यों के बंटवारे को शामिल करते हैं, जबकि बंटवारे का लक्ष्य उद्देश्य की अधिकता प्राप्त होती है।
केयर्नक्रॉस का कहना है, अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जिसमें कि इस बात का अध्ययन किया जाता है कि व्यक्ति सीमितता को अपनी आवश्यकताओं के साथ समायोजित करने का प्रयत्न करे तथा इनका यह प्रयास विनिमय द्वारा किस प्रकार प्रकट होता है, यह उन्होंने बताया है। कुल मिलाकर अगर हम रॉबिन्सन और केयर्नक्रॉस की परिभाषाओं का एक विश्लेषणात्मक अध्ययन करें तो हम देखते हैं कि कुछ मूल बिंदु हैं जो दुर्लभता और सीमितता, मतलब ऐसे साधनों के संसाधनों के उपयोग से संबंध रखते हैं जो दुर्लभ हैं, बड़ी मुश्किल से मिलते हैं या जो सीमित हैं या जिनका बहुत सोच समझकर उपयोग करना है। तो इसीलिए इन दोनों ने अपनी परिभाषाओं में यही कहा है कि, कि अपनी आवश्यकताओं को इन वस्तुओं के प्राप्ति तक सीमित कर लें या समायोजित कर लें। इस तरह के कुछ मूल बिंदु निकलकर सामने आते हैं। ये परिभाषाएँ धन और मानव कल्याण से बिल्कुल अलग करती हैं अपने आप को। तो आइए देखते हैं कि अगर रॉबिन्सन की परिभाषा की हम व्याख्या करते हैं तो कौन-कौन से मूल बिंदु हमको यहाँ पर निकल कर आते हैं हमारे सामने। एक तो इन्होंने असीमित आवश्यकताओं की बात की है। इन्होंने, जैसे कि हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि इन्होंने माना है कि मनुष्य की आवश्यकताएँ जो है वो असीमित हैं, अनंत हैं। एक आवश्यकता की पूर्ति नहीं होती कि दूसरी उत्पन्न हो जाती है, दूसरी आवश्यकता की पूर्ति नहीं होती कि तीसरी उत्पन्न हो जाती है। तो इन्होंने सबसे पहले तो ये बताया है कि वास्तव में मनुष्य की आवश्यकताएँ जो है वो अनंत है। दूसरा इन्होंने अपनी परिभाषा में बताया है कि साधन तो सीमित है, यानी कि मनुष्य जो काम करता है उसका एक ही आय है, चाहे वो नौकरी पेशा हो तो उसको एक निश्चित मात्रा में सैलरी मिलेगी, और या अगर वो व्यवसायी है तो उस व्यवसाय से जितना वो अपना मंथली इनकम अर्जित करता है उतना ही कर पाता है। आवश्यकता तो बहुत है लेकिन पूर्ति के जो साधन है वो सीमित है, ऐसा इन्होंने अपनी परिभाषा में माना है। और इनका मानना है कि साधनों का वैकल्पिक प्रयोग, जो साधन होते हैं उनके हम कई जगह हम उसको प्रयोग कर सकते हैं, या फिर हम अगर आय से इसको जोड़ दें तो आय हमारे पास सीमित है, हम इनका कहाँ कहाँ हमको प्रयोग करना है, कितना हमको अपनी आय का भाग शिक्षा पे खर्च करना है, कितना आराम पे, कितना मनोरंजन पे, ये आ, हमारे लिए आ, एक प्रश्न है। और इन्होंने साथ में ये भी माना है कि आवश्यकताएं जो होती हैं उनकी तीव्रता अधिक अलग-अलग होती है, आवश्यकताओं की तीव्रताएं अलग-अलग होती हैं। कहने का मतलब है कि हमारे सामने अगर दो तीन आवश्यकताएं हैं, जैसे अगर मेरे पास सौ रुपये है तो और मुझे तीस रुपये का एक की एक बुक लेनी है, एक मुझे पचास रुपये की पेन लेनी है, या मुझे एक सौ रुपये का रिचार्ज कराना है, तो सारी चीज़ें मेरे लिए ज़रूरी हैं।
अब मुझे ये देखना है कि सबसे तीव्र आवश्यकता मुझे क्या है, कि अगर मैं एक स्टूडेंट हूँ तो मुझे सबसे ज़रूरी क्या है मेरे लिए, बुक है। पहले मैं बुक लूँगी, उसके बाद पेन लूँगी, उसके बाद पैसा बचता है तो मैं फ़ोन रिचार्ज कराऊँगी, है ना। तो यहाँ पर जो तीव्रताओं का क्रम होता है उसके बारे में भी इन्होंने बात कही है कि सभी तरह की आवश्यकताओं की तीव्रता जो है वो, यानी उनका जो महत्व है वो अलग-अलग होता है, भिन्न-भिन्न होता है। इसी तरह इनकी परिभाषाओं का जब हम विश्लेषणात्मक अध्ययन करते हैं, एक व्याख्या करते हैं, तो उसमें से कुछ विशेषताएं निकलकर सामने आती हैं। आइए देखते हैं वो कौन-कौन सी विशेषताएं हैं। तो इनमें इसकी सबसे प्रमुख विशेषता यह है कि ये जो परिभाषा है ये मनुष्य को एक विवेकशील प्राणी मानती है। जैसा कि हमने रॉबिन्सन की परिभाषा में ये देखा था कि हमारी जो असीमित आवश्यकताएं हैं उनको हम कैसे सीमित करें, या हमारे पास जो सीमित साधन है उससे हम अपनी असीमित आवश्यकताओं की पूर्ति कैसे करें। तो इन्होंने माना है कि मनुष्य जो है एक विवेकशील प्राणी है, वो बहुत सोच समझ के अपने इन कार्यों को वो कर लेता है। तो ये एक इनकी विशेषता है परिभाषा की। उसके बाद एक विशेषता ये भी है कि इन्होंने अर्थशास्त्र को एक मानव विज्ञान माना है, यानी बाकी अर्थशास्त्रियों की तरह ये भी मानते हैं कि मानव द्वारा किया गया कार्य, मानव द्वारा की गई आर्थिक क्रियाएं ही अर्थशास्त्र के विषय के अंतर्गत आती हैं। वैसे ही देखा जाए तो एक विशेषता ये भी दिखती है कि मानवीय व्यवहार का अध्ययन करते हैं। जैसे कि इनके पहले के जो विद्वान थे उनकी परिभाषाओं में भी हमने देखा कि समाज का अध्ययन करता है अर्थशास्त्र, समाज में रहने वाले प्राणियों का अध्ययन करता है, मानव का अध्ययन करता है, न कि पशु पक्षी वृक्ष पत्थर इनका अध्ययन वो नहीं करता है ना, वो सजीव प्राणियों का अध्ययन करता है। तो बिल्कुल ऐसी ही विचारधारा कुछ रॉबिन्सन की भी रही है। उसी तरह एक विशेषता यह भी है कि इन्होंने अर्थशास्त्र को एक विस्तृत क्षेत्र प्रदान किया है, क्योंकि उन्होंने इसके अंदर पूंजीवाद, समाजवाद और बहुत सारे ऐसे क्षेत्रों को शामिल कर दिया है जिससे अर्थशास्त्र की विषय सामग्री काफ़ी विस्तृत और व्यापक हो गई है। रॉबिन्सन की परिभाषा में जहां बहुत सारी विशेषताएं हैं, वहीं कुछ अर्थशास्त्रियों ने इनकी परिभाषा की कुछ आलोचनाएं भी की हैं। आइए देखते हैं किन-किन बिंदुओं के आधार पर इनकी परिभाषा की आलोचनाएं की गई हैं। व्यापक क्षेत्र, रॉबिन्सन ने अर्थशास्त्र के क्षेत्र को बहुत व्यापक कर दिया है। हमने इनकी परिभाषा और परिभाषा की विशेषताओं में देखा कि इन्होंने धन के साथ-साथ अधिकतम संतुष्टि, अधिकतम आवश्यकता, सीमित साधन, साधनों का प्रयोग, इसके साथ-साथ बहुत सारी ऐसी चीज़ें अर्थशास्त्र के अंतर्गत डाल दी हैं जो शायद नहीं होनी चाहिए। तो इस आधार पर इनकी परिभाषा की आलोचना की जा सकती है।
इसी तरह कुछ अर्थशास्त्री मानते हैं कि इन्होंने अपनी परिभाषा में साधन और साध्य के बीच कोई अंतर नहीं किया है। यानी वो कहते हैं कि मनुष्य जो है वो साधन मात्र है, कि वो अपनी आय कहाँ से आए, धन कहाँ से आए, उसका ये एक साधन है। लेकिन कहीं ना कहीं अन्य अर्थशास्त्रियों का मानना है कि वही साध्य है। वो जो साधन जो बनाएगा या जो खरीदेगा उसका प्रयोग भी मनुष्य को ही करना है। तो यहाँ पर साधन कौन है और साध्य कौन है, इसमें अंतर कर पाना थोड़ा सा मुश्किल है। वैसे ही कुछ अर्थशास्त्री मानते हैं कि इनकी परिभाषा थोड़ी सी जटिल है, क्योंकि हमने पहले ही देखा कि इन्होंने क्षेत्र को बहुत ज़्यादा व्यापक कर रखा है, तो समझ पाने में थोड़ी सी कठिन लगती है। वैसे ही इन्होंने कहा है कि अर्थशास्त्र विज्ञान है, लेकिन हमने देखा कि अर्थशास्त्र विज्ञान और कला दोनों ही है। अब क्योंकि हमने देखा कि अर्थशास्त्र किसी भी कार्य का क्रमबद्ध अध्ययन करता है और कलात्मक रूप से करता है, बहुत अच्छे से करता है, श्रेणीबद्ध रूप से करता है, तो कहीं ना कहीं वो कला भी है जिसका कि उन्होंने अपने परिभाषा में कहीं पे कोई जिक्र नहीं किया है। तो सिर्फ ये मान लेना कि अर्थशास्त्र एक विज्ञान है, ये कहीं ना कहीं गलत है, क्योंकि अर्थशास्त्र को विज्ञान और कला दोनों ही माना जाना उचित है। तो ये कुछ बिंदु है जिनके आधार पर कुछ अर्थशास्त्रियों ने इनकी परिभाषा की आलोचना भी की है। अब ये जो दुर्लभता या सीमितता संबंधी परिभाषाएं थी, इनके बाद कुछ अर्थशास्त्रियों ने विकास संबंधी परिभाषाएं भी दी है। आइए देखते हैं विकास संबंधी परिभाषा सैमुअल्सन ने किस प्रकार दी है। सैमुअल्सन के अनुसार अर्थशास्त्र इस बात का अध्ययन करता है कि मनुष्य तथा समाज किस प्रकार मुद्रा द्वारा या मुद्रा के बिना विभिन्न वस्तुओं के उत्पादन के लिए वैकल्पिक प्रयोगों वाले दुर्लभ साधनों का एक समय अवधि में प्रयोग करते हैं तथा किस प्रकार इनका वितरण समाज के विभिन्न लोगों और वर्गों में वर्तमान और भावी उपयोग के लिए करते हैं। इनकी परिभाषाओं का अगर एक सूक्ष्म विश्लेषण किया जाए तो कुछ छोटे-छोटे बिंदु हमारे सामने निकल कर आते हैं। इन्हीं बिंदुओं को हम इनकी परिभाषा की विशेषता के रूप में अध्ययन करेंगे। तो आइए देखते हैं सैमुअल्सन की परिभाषा की कौन-कौन सी विशेषताएं हैं। पहली विशेषता तो ये है कि इन्होंने अपनी परिभाषा में सीमित साधनों का जिक्र किया है, यानी ये भी मानते हैं जैसे हमने दुर्लभता और सीमितता संबंधी परिभाषाएं रॉबिन्सन की देखी थी, वैसे ही सैमुअल्सन भी मानते हैं कि जो साधन है हमारे पास वो सीमित है। तो इनकी परिभाषा में भी यही कहा गया है कि जो साधन है वो सीमित है और उनका वितरण इस प्रकार से किया जाए कि सभी को उसका बराबर लाभ मिल सके।
दूसरा, इनकी परिभाषा में एक ये बात भी बहुत अच्छी कही गई है कि संसाधनों का कुशलतम उपयोग किया जाए, यानी कि किस कोई भी संसाधन वेस्ट ना हो, खराब ना हो। और कुशलतम उपयोग की बात भी इन्होंने इसीलिए कही है क्योंकि इनका यही मानना है कि सीमित है साधन, कम है साधन हमारे पास। तो और पहले भी इन्होंने माना है कि मनुष्य जो है वो एक विवेकशील प्राणी है, तो अपेक्षा की जाती है एक विवेकशील प्राणी से कि उसके पास जो साधन उपलब्ध है उनका वो कुशलतम उपयोग करे। वैसे ही अगर हम देखें तो इन्होंने बहुत अच्छी एक बात कही है अपनी परिभाषा में कि जो हमारे पास सीमित साधन है उनका प्रयोग वर्तमान और भावी दोनों ही आवश्यकता की पूर्ति के लिए करें। बहुत ही अच्छी बात इन्होंने इसलिए कही है कि हम उसका प्रयोग वर्तमान में भी करें और इस प्रकार से हम अपने खर्च को या अपनी आय को हम इस प्रकार से मैनेज करके, प्रबंध करके रखें कि भविष्य में भी हम उन साधनों का प्रयोग करते रहें। तो ये कुछ बिंदु है जो इनकी परिभाषा को काफ़ी प्रभावशाली बनाते हैं। सैमुअल्सन की परिभाषा। अच्छा, ये अभी तक हमने देखी धन संबंधी कुछ परिभाषाएं, मानव कल्याण से संबंधित कुछ परिभाषाएं, फिर हमने देखा कि संसाधन सीमित है, दुर्लभ जो संसाधन है उनको कैसे यूज़ किया जाए, यानी कि हमने देखा दुर्लभता संबंधी परिभाषा। फिर हमने सैमुअल्सन की देखी विकास संबंधी परिभाषा। कुल मिलाकर किसी एक श्रेष्ठ परिभाषा पर पहुंच पाना अभी भी काफ़ी मुश्किल है। एडम स्मिथ की परिभाषा की अगर हम बात करते हैं तो हमने देखा कि उन्होंने परिभाषा में कहा कि अर्थशास्त्र जो है वो धन का विज्ञान है। फिर हमने देखा कि इंग्लैंड में बहुत सारे जो पूंजीपति थे उन्होंने इसको गलत वे में लिया, महिलाओं और बच्चों का शोषण होने लगा। बहुत से अर्थशास्त्री आए जिन्होंने एडम स्मिथ की इस परिभाषा की काफ़ी कटु आलोचना की कि सिर्फ धन मान लेना, सिर्फ धन का विज्ञान मान लेना कहीं ना कहीं गलत है। तो एडम स्मिथ की परिभाषा को श्रेष्ठता की श्रेणी में रखना तो मुश्किल है। दूसरी बात अगर हम मार्शल की परिभाषा की करें तो लगभग उन्होंने धन की तो बात कही है, आर्थिक और अनार्थिक क्रियाओं की बात कही है, लेकिन उन्होंने अपनी परिभाषा में एक महत्वपूर्ण बिंदु शामिल किया है, वो है मानव कल्याण। वो मानवीय व्यवहार, मानव कल्याण जैसे शब्दों का प्रयोग करते हैं। तो कुल मिलाकर इनकी परिभाषा अपेक्षाकृत सरल या अच्छी कही जा सकती है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं क्योंकि आलोचनात्मक बिंदु इसमें भी हमको देखने को मिले। उसके बाद अगर हम जेके मेहता की परिभाषा की बात करें तो आपने देखा कि प्राच्य भारतीय विचारकों में जेके मेहता ने अर्थशास्त्र की जो परिभाषा दी उसमें इन्होंने अर्थशास्त्र के साथ-साथ नीति शास्त्र, धर्मशास्त्र, दर्शन शास्त्र सभी को इसमें इंक्लूड कर दिया। इससे क्या हुआ कि अर्थशास्त्र कहीं छुप सा गया, उसका क्षेत्र कहीं संकुचित सा हो गया। और कई विचारकों ने यह भी माना कि अगर इन शास्त्रों को अर्थशास्त्र में शामिल कर दिया जाए तो अर्थशास्त्र का महत्व ही समाप्त हो जाता है। तो यहाँ पर भी आलोचना होती रही।
उसके बाद अगर रॉबिन्सन की परिभाषा की हम बात करें तो आज के डेट में मुझे ऐसा लगता है, अन्य अर्थशास्त्रियों का भी ये मत है कि रॉबिन्सन की परिभाषा थोड़ी सी व्यवहारिक है। ये रॉबिन्सन की परिभाषा वैज्ञानिक भी है। अगर रॉबिन्सन ने अपनी परिभाषा में सिर्फ धन पर जोर दिया होता तो हम कहीं ना कहीं उसकी भी कटु आलोचना करते, लेकिन उन्होंने धन के साथ साथ कुछ तर्कपूर्ण बातें कही हैं। उन्होंने विज्ञान भी माना, आदर्श विज्ञान माना। उसके बाद उन्होंने कहा कि सीमित साधनों की बात कही उन्होंने, जो कि आज के परिप्रेक्ष्य में लागू होती है। वास्तव में हमारे पास सीमित साधन है, वास्तव में हमारे पास सीमित धन है और हमारी आवश्यकताएं अनंत है। अब हमारा, हमको क्या करना है, अब हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने सीमित से साधन से अपने उन अनंत आवश्यकताओं की पूर्ति कैसे करें, इसके लिए हमको अपने विवेक से काम करना है। तो कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत मार्शल की परिभाषा और थोड़ी बहुत रॉबिन्सन की परिभाषा व्यवहार में लाने योग्य लगती है। इन्हीं दो परिभाषाओं को हम तर्कपूर्ण मानते हुए मार्शल और रॉबिन्सन की परिभाषा को लेकर ही हम आगे के अर्थशास्त्र का जो क्षेत्र है उसका हम अध्ययन करेंगे। आइए देखते हैं मार्शल और रॉबिन्सन की परिभाषा में समानताएं कौन-कौन सी मिलती हैं। अगर हम मार्शल और रॉबिन्सन दोनों की परिभाषाओं की समानता देखें, हम तुलना नहीं कर रहे हैं, हम समानता देख रहे हैं, तो दोनों ने एक ही बात कही है। कौन सी बात कही है? कि मनुष्य की क्रियाओं का अध्ययन करता है। मार्शल ने भी कहा कि मानवीय व्यवहार, मार्शल की परिभाषा अगर आप देखते हैं मानवीय व्यवहार का अध्ययन है। रॉबिन्सन की परिभाषा अगर देखते हैं तो उन्होंने भी मानव कल्याण की बात कही है। तो मानव से रिलेटेड दोनों ने माना है कि मनुष्य के अध्ययन करने के लिए ये, मनुष्य के लिए ये जो अर्थशास्त्र का क्षेत्र है वो विकसित हुआ है। वैसे ही दूसरी बात, दोनों ने अधिकतम संतुष्टि की बात कही है। दोनों ने कहा है कि सीमित साधनों का प्रयोग मनुष्य इस प्रकार करे जिससे वो ज़्यादा से ज़्यादा लाभ, मतलब अपने विवेक, अपनी बुद्धि का इस प्रकार प्रयोग करो कि ज़्यादा से ज़्यादा संतुष्टि वो प्राप्त कर सके। वैसे ही उन्होंने कहा कि विज्ञान, अर्थशास्त्र जो है वो आदर्श विज्ञान है। रॉबिन्सन ने कहा सामाजिक विज्ञान है। कुल मिलाकर वो विज्ञान मानते हैं। दोनों ही अर्थशास्त्र को आदर्श या सामाजिक या सामान्य विज्ञान मानने के लिए वो तैयार हैं। वैसे इनकी एक परिभाषा में एक समानता और देखने को मिलती है कि इन्होंने दोनों ही, ही अर्थशास्त्रों ने माना है कि धन जो है वो सीमित है और उसके खर्च जो मतलब उसके आवश्यकताएं जो है मनुष्य की वो अनंत है। तो दोनों ने धन को सीमित और आवश्यकताओं को अनंत माना है। ठीक उसी तरह इन्होंने अपनी परिभाषाओं में मार्शल ने और रॉबिन्सन ने धन की अपेक्षा मनुष्य को महत्व दिया है। रॉबिन्सन ने भी माना है कि मनुष्य धन प्राप्त करता है, उससे वो अपना स्वयं का कल्याण करता है, अपने लिए वो धनार्जन करता है अपने आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए।
रॉबिन्सन और मार्शल दोनों ने माना है कि स्वयं संतुष्ट होने के लिए वो धन का प्रयोग, धन को वो कमाता है, धनार्जन वो करता है। ऐसा नहीं माना है उन्होंने कि मनुष्य की जो उत्पत्ति हुई है वो केवल धन के लिए हुई है, अगर वो पृथ्वी पे जन्म लिया है तो धन के लिए। उन्होंने दो टूक में कहीं पे ये नहीं कहा है कि धन का शास्त्र है, धन ही जो है वो अर्थशास्त्र के अंतर्गत आएगा। तो ये बहुत अच्छी बात दोनों ही परिभाषाओं में देखने को मिलती है कि दोनों ने ही मनुष्य को प्राथमिक और धन को गौण स्थान दिया है। तो ये थी इनकी परिभाषाओं की समानता, लेकिन फिर भी मार्शल और रॉबिन्सन की परिभाषा में बहुत सारे अंतर हैं। आइए देखते हैं कौन-कौन से अंतर हैं, यानी कौन-कौन से ऐसे बिंदु हैं जो मार्शल की परिभाषा को रॉबिन्स की परिभाषा से भिन्न करते हैं। इनका, इनकी परिभाषाओं में सबसे प्रमुख अंतर है कि मार्शल ने अपनी परिभाषाओं में बहुत सारे वर्गीकरण या विश्लेषण किए हैं, जबकि रॉबिन्सन ने ऐसा कोई वर्गीकरण नहीं किया है। जैसे आपने देखा कि मार्शल ने आर्थिक क्रिया, अनार्थिक क्रिया, साधारण मनुष्य, असाधारण मनुष्य, वैसे ही सामाजिक और असामाजिक, इस तरह से बहुत सारे बिंदुओं का प्रयोग किया है। लेकिन रॉबिन्सन ने इस तरह का किसी कार्य में या किसी मनुष्य के लिए किसी प्रकार का कोई वर्गीकरण नहीं किया है। दूसरा अंतर ये देखने को मिलता है कि मार्शल की जो परिभाषा है वो धन से संबंधित क्रियाओं का अध्ययन करती है, इसीलिए उन्हें आर्थिक अनार्थिक पे भी उन्होंने जोर दिया है, उसकी बात कही है। और दूसरी जो रॉबिन्सन की परिभाषा की अगर हम बात करें तो हम रॉबिन्सन की परिभाषा में देखते हैं कि उन्होंने सीमित साधनों और उनका असीमित उपयोग, इस तरह की बातें उन्होंने अपनी परिभाषा में कही हैं। क्योंकि जाहिर सी बात है कि मार्शल की जो परिभाषा है वो कहीं ना कहीं मानव कल्याण से संबंधित है, धनार्जन किया जाए मानव कल्याण के लिए। लेकिन रॉबिन्सन की जो परिभाषा है वो दुर्लभता और सीमितता से संबंधित है। ये कारण भी एक हो सकता है कि इस तरह का जो अंतर है वो मार्शल और रॉबिन्सन दोनों की परिभाषा में देखने को मिल रहा है। वैसे ही एक अंतर हम देखते हैं कि मार, मार्शल की जो परिभाषा है उन्होंने जो मानवीय क्रियाएं हैं उनका पूरा पूरा उद्देश्य वो उन्होंने मानव कल्याण माना है। लेकिन रॉबिन्सन की अगर बात की जाए तो वो मानव कल्याण से थोड़ा सा हटकर साधन और साध्य की बात करते हैं, यानी कि वो मानते हैं कि मनुष्य जो है वो एक प्रकार का साधन है। लेकिन हमने आलोचना में भी देखा कि रॉबिन्सन ने कहीं पे ये स्पष्ट नहीं किया है कि एक्चुअली साधन क्या है, कौन है और साध्य कौन है।
वैसे ही एक अंतर और देखने को मिलता है कि मार्शल की परिभाषाओं का अगर हम अध्ययन करते हैं, उनकी विशेषताएं निकालते हैं या हम उसकी व्याख्या करते हैं तो अपेक्षाकृत थोड़ी सी पढ़ने में या समझने में सरल लगती है। रॉबिन्सन की परिभाषा कहीं ना कहीं थोड़ी सी उलझी हुई या कठिन लगती है। एक अंतर ये भी देखने को मिलता है कि हालांकि हमने जैसे भी समानता में देखा कि मार्शल और रॉबिन्सन दोनों ही अर्थशास्त्र को विज्ञान मानते हैं, लेकिन अंतर ये भी कहा जा सकता है कि मार्शल जो है वो सामाजिक विज्ञान मानते हैं और रॉबिन्सन जो है उसे मानव विज्ञान मानते हैं। उसी तरह से हमने मार्शल की परिभाषा का जब विश्लेषण किया तो हमने देखा कि वो कला और विज्ञान दोनों मानते हैं कि कलात्मक ढंग से किसी कार्य को किया जाए, सुचारू रूप से व्यवस्था चलाई जाए, क्रमबद्ध अध्ययन किया जाए, यानी कि कला भी है और वो विज्ञान भी है। लेकिन रॉबिन्सन का ये मानना है कि अर्थशास्त्र जो है वो सिर्फ विज्ञान है। तो ये कुछ ऐसे बिंदु हैं जिनसे हम मार्शल और रॉबिन्सन की परिभाषा में अंतर देख सकते हैं। तो हमने आज बहुत सारे अलग-अलग अर्थशास्त्रियों की परिभाषाओं को देखा, उनका विश्लेषण किया, जिससे हमें ये पता चला कि वास्तव में अर्थशास्त्र आखिर है क्या, होता क्या है कि समय-समय पर जितने भी विचारक आते हैं वो किसी एक विषय विशेष के प्रति अपनी कोई ना कोई धारणा अभिव्यक्त करते हैं। आने वाले अध्यायों में हम देखेंगे कि इन्हीं अर्थशास्त्रियों ने अर्थशास्त्र के विषय सामग्री, उसके क्षेत्र और महत्व के बारे में किस प्रकार से अपनी धारणाएं अभिव्यक्त की हैं।